जय श्री राम, जय श्री कृष्णा। कामदा एकादशी व्रत कथा। एक समय धर्मराज युधिष्ठिर ने श्री कृष्ण से पूछा, हे जनार्दन, आप कृपया करके चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम व्रत विधि विधान विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। श्री कृष्ण भगवान ने कहा, हे युधिष्ठिर, एक समय राजा दिलीप ने भी गुरु वशिष्ठ जी से भी यही प्रश्न किया था। तब महर्षि वशिष्ठ जी ने कहा, हे राजन, चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम कामदा है। जिस प्रकार अग्नि सूखे काठे को जलाकर भस्म कर देती है, उसी प्रकार इस कामदा एकादशी के व्रत को करने से मनुष्य के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं और पुत्र की प्राप्ति होती है। और और अब मैं तुम्हें इसका महात्म्य सुनाता हूँ, ध्यान देकर सुनो। प्राचीन काल में भोगीपुर नाम का एक नगर था। उस नगर में राजा पुंडरीक राज्य करता था। वहां पर अनेक गंधर्व और अप्सराएं निवास करती थीं। उस नगर में ललिता और ललित नाम के दो स्त्री पुरुष रहते थे, जो अत्यंत धनवान और प्रतिष्ठावान थे। उन दोनों में इतना घनिष्ठ प्रेम था कि अलग हो जाने पर वे अत्यंत व्याकुल हो जाते थे। एक समय की बात है कि राजा पुंडरीक अनेक गंधर्वों सहित एक सभा में क्रीड़ा कर रहे थे। उसी समय वहां पर ललित नामक गंधर्व भी सबके साथ गाना गा रहा था, किंतु उस समय वहां पर उसकी स्त्री, उसकी जो पत्नी थी ललिता, वो नहीं थी, जिसके कारण वह ललित गंधर्व उसकी याद में मग्न हो रहा था। इसी ध्यानावेश में उसने अपने गाने की ओर ध्यान नहीं रहा और उसका गाना अशुद्ध होने लगा। इसकी शिकायत नागराज कर्कोटक ने राजा पुंडरीक से कर दी, जिसके कारण राजा को क्रोध आ गया और उसने ललित को श्राप देते हुए कहा, अरे दुष्ट, तू मेरे समक्ष गाते हुए भी अपनी प्रियतमा की स्मृति में विभोर है, इसलिए मैं तुझे श्राप देता हूँ। तू मांस भक्षी तथा नर भक्षी राक्षस हो जा। तूने यह पाप किया है, अतः तू अपने कर्म का फल भोग। पुंडरीक के श्राप से ललित गंधर्व उसी समय राक्षस बन गया। ललित राक्षस हो जाने पर बहुत दुखी हुआ। अनेक दुखों को उठाता हुआ वह अपने कर्म के फल भोगने लगा। जब उसकी प्रियतमा ललिता को अपने प्रियतम की दशा की जानकारी हुई तो वह भी बहुत दुखी हुई। हर समय वह अपने पति का उद्धार करने का उपाय की खोज में लगी रहती थी। इधर वह ललित राक्षस होने के कारण घोर वनों में जाकर अनेक प्रकार के पाप करने लगा। उस समय उसकी स्त्री ललिता पीछे पीछे जाती थी और उसके यह हाल, सब हाल देखकर अत्यंत दुखी होती थी। एक बार ललिता अपने पति के पीछे चलती हुई विंध्याचल पर्वत पर जा पहुँची। उस स्थान पर श्रृंगी ऋषि का आश्रम था। श्रृंगी को देखकर ललिता हाथ जोड़कर प्रणाम करती है। ऋषि बोले, हे सुभगे, तुम कौन हो और यहाँ किस कारण से आई हो? तुम पर ऐसी क्या विपत्ति है? तब ललिता ने सारा वृत्तांत उसे उन्हें सुनाया। हे मुनि, मेरे पति राजा के साप से राक्षस हो गए, जिसके कारण मैं महान दुखी हूँ। कृपया करके मेरे पति को राक्षस योनि से मुक्ति दिलाइए। तब श्रृंगी ऋषि ने कहा, हे देवी सुनो, अभी चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी है, जिसे कामदा एकादशी कहते हैं। उसका व्रत करने से मनुष्य के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। यदि तुम उस व्रत को करके उसका पुण्य अपने पति के प्रति संकल्प कर दोगी तो तुम्हारा पति शीघ्र राक्षस योनि से छूट जाएगा। मुनि के ऐसे वचन सुनकर ललिता ने चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की कामदा एकादशी का विधिवत व्रत किया और द्वादशी के दिन ब्राह्मणों के सन्मुख भगवान से प्रार्थना करती हुई बोली, प्रार्थना करती हुई उस व्रत के फल को अपने पति का देने का संकल्प किया। संकल्प करते ही पति राक्षस योनि से मुक्त हो गया। इस प्रकार ललिता द्वारा कामदा एकादशी के व्रत के प्रभाव से उसके पति ललित की राक्षसी योनि छूट गई। तब वह अनेक सुंदर वस्त्र आभूषणों से अलंकृत होकर अपनी पत्नी ललिता के साथ आनंद से विहार करने लगा। श्री कामदा एकादशी के प्रभाव से वह दोनों पहले की अपेक्षा अब और भी अधिक सुंदर हो गए। पुष्पक विमान पर बैठकर स्वर्गलोक को चले गए। हे राजन, इस व्रत के प्रभाव से मनुष्य राक्षस योनि, ब्रह्म हत्या समस्त भयंकर पापों से छूट जाता है और अंत में स्वर्गलोक को प्राप्त करता है। जय श्री कृष्णा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।